हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास टेंथ की आपकी हिंदी की worksheet नंबर 67। डेट है आपकी 14 December 2020। आज की worksheet में आपका पाठ्यपुस्तक जो है कृति का भाग दो, उसका पाठ जॉर्ज पंचम की नाक, हम उसे स्टार्ट कर रहे हैं। बच्चों, अब हम नया पाठ यानी कि जॉर्ज पंचम की नाक, जो एक व्यंग विथा है जिसके लेखक कमलेश्वर जी हैं। तो ये जो चैप्टर है आपका जॉर्ज पंचम की नाक, इसके राइटर हैं आपके कमलेश्वर जी। हास्य विनोद शैली यानी कि हंसी मजाक में अपनी बात को लिखना कि किसी को बुरा भी ना लगे, ऐसी रचना को व्यंग्य कहते हैं। तो जब हास्य विनोद शैली में कोई चीज़ लिखी जाती है यानी हंसी मजाक में लिखा जाता है, उसे हम व्यंग्य कहते हैं, ताकि उसे किसी को बुरा भी ना लगे। इस पाठ में ऐसे ही मजाकिया अंदाज में देश की व्यवस्था पर व्यंग किया गया है। आइए अब इस पाठ को जानें। तो इसी शैली में जो हमारे राइटर हैं उन्होंने देश की व्यवस्था पर व्यंग करते हुए लिखा है। वो बताते हैं कि यह बात उस समय की है जब इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ द्वितीय अपने पति के साथ हिंदुस्तान पधारने वाली थी। यानी एलिजाबेथ जो थी वो हिंदुस्तान आने वाली थी। अखबारों में उनकी चर्चा हो रही थी। रोज़ लंदन के अखबारों में खबरें आ रही थी कि शाही दौरे के लिए कैसी कैसी तैयारियां की जा रही हैं। तो उस टाइम पे जब रानी आने वाली थी इंडिया, तो रोज़ वहाँ के जो न्यूज़पेपर्स थे वहाँ पर रानी की खबरें छपा करती थी कि रानी दौरे के लिए कैसी कैसी तैयारियाँ कर रही हैं, यानी रानी के लिए कैसी कैसी तैयारियाँ की जा रही हैं, उनका दर्जी किस तरह के कपड़े बना रहा है, वो किस तरह के कपड़े पहनेंगी, ऐसी बहुत सारी जो बातें थी। रानी एलिजाबेथ का दर्जी परेशान था कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल के दौरे पर रानी क्या पहनेंगी। अब उनका दर्जी बहुत परेशान था कि रानी क्या पहनेंगी, ठीक है, किस तरह का कपड़ा पहनेंगी और कौन से दौरे पर क्या पहनेंगी। इसके अलावा वो सबसे अच्छी लगनी चाहिए क्योंकि रानी है तो उनके कपड़े भी सबसे अच्छे होने चाहिए। उनका सेक्रेटरी और शायद जासूस भी उनके पहले ही इस महाद्वीप का तूफानी दौरा करने वाला था। आखिर कोई मजाक तो था नहीं, ज़माना चूँकि नया था, फौज फाटे के साथ निकलने के दिन बीत चुके थे, इसीलिए फोटोग्राफ फोटोग्राफरों की फ़ौज तैयार हो रही थी। तो अब कोई पहले का तो ज़माना था नहीं, अब फोटोग्राफर भी थे, तो अब फोटोग्राफरों की फ़ौज तैयार हो रही थी, यानी बहुत बड़ा ग्रुप तैयार हो रहा था रानी के लिए, जो कि उनकी फ़ोटोज़ खींचता, उसको न्यूज़पेपर में डालता, ठीक है। इंग्लैंड के अखबारों की अखबारों को कतरने हिंदुस्तान अखबारों में दूसरे दिन चप चिपकी नज़र आती। तो न्यूज़पेपर में जो भी न्यूज़ छपती थी इंग्लैंड में, अगले ही दिन वो न्यूज़ हिंदुस्तान में देखी जाती थी कि रानी ने एक ऐसे हल्के नीले रंग का सूट बनवाया है जिसका रेशमी कपड़ा हिंदुस्तान से मंगवाया गया है कि करीब 400 पौंड खर्चा उस सूट पर आया है। तो अब जैसे रानी कोई भी सूट बनवाती थी, जैसे रानी ने नीले रंग का सूट बनवाया है, इसका कपड़ा यहाँ से आया है, इसका धागा वहाँ से आया है, ऐसी ऐसी जो खबरें थी वो न्यूज़पेपर में छपा करती थी। यही नहीं, रानी एलिजाबेथ की जन्मपत्री भी छपी, प्रिंस प्रिंस फिलिप के कारनामे छपे और तो और उनके नौकरों, बावर्चियों, खानसामों, अंगरक्षकों की भी पूरी पूरी जीवनियाँ देखने में आई। क्योंकि रानी आ रही हैं तो उनके साथ उनके बॉडीगार्ड आएंगे, उनके सर्वेंट्स आएंगे, उनके बावर्ची आएंगे, उनका डॉग आएगा, सब लोग आएंगे। अकेले तो वो आएंगे नहीं, पूरा एक झुंड लेके आएंगी, ठीक है। तो उनके बारे में भी न्यूज़पेपर में रोज़ छपता था। शाही महल में रहने वाले, पलने वाले कुत्ते तक की तस्वीरें अखबारों में छप गई। तो लेखक बताते हैं कि सिर्फ नौकरों और बावर्चियों के बारे में ही नहीं, वहाँ पर रहने वाले जो कुत्ते थे उनके बारे में भी न्यूज़पेपर में छपता था। बड़ी धूम थी, बड़ा शोर शराबा था। शंख इंग्लैंड में बज रहा था, गूंज हिंदुस्तान में आ रही थी। तो राइटर बताते हैं कि इतनी धूम थी कि तैयारियां वहाँ हो रही थी और पता यहाँ चल रहा था। इन खबरों से हिंदुस्तान में सनसनी फैल रही थी। राजधानी में तहलका मचा हुआ था। जो रानी पाँच हज़ार रुपये का रेशमी सूट सूट पहनकर पालम के हवाई अड्डे पर उतरेंगी, उसके लिए कुछ तो होना चाहिए, कुछ क्या बहुत कुछ होना चाहिए। तो राइटर कहते हैं कि जो रानी पाँच हज़ार रुपये का सूट, उस टाइम पे पाँच हज़ार रुपये बहुत थे, रेशमी सूट पहनकर पालम के हवाई अड्डे, दिल्ली के हवाई अड्डे पर जब उतरेंगी तो उसके लिए कुछ क्या बहुत कुछ होना चाहिए। जिसके बावर्ची पहले महायुद्ध में हाथ जान हथेली पर लेकर लड़ चुके हैं, उसकी शान शौकत के क्या कहने। और वह रानी दिल्ली आ रही है तो अब दिल्ली में बिल्कुल ज़ोरों शोरों से तैयारियां हो रही थी, दिल्ली बिल्कुल सज रही थी रानी के लिए और रानी बहुत जल्दी दिल्ली पहुंचने वाली थी। दिल्ली आ रही हैं ने अपनी मुंह से निकल अपनी मुंह से निकल गया, वह आए हमारे घर, कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं, ठीक है। तो वो राइटर बताते हैं कि कभी आए हमारे घर, इस तरह से वो व्यंग करते हैं कि किस तरह से रानी दिल्ली में आ रही है और दिल्ली को पूरी तरह से सजाया जा रहा है, हर जो ख़राब चीज़ होती है उसको ठीक किया जा रहा है। इसी चैप्टर को हम आगे नेक्स्ट worksheet में करेंगे। अब इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, किसकी फ़ौज तैयार हो रही थी और क्यों? तो आंसर होगा आपका कि फ़ोटोग्राफरों की फ़ौज तैयार हो रही थी क्योंकि इंग्लैंड की महारानी भारत आने वाली थी और इसके लिए तमाम पत्रकार पत्रकार और फोटोग्राफर तैयार थे। उनकी फ़ोटो लेने के लिए, न्यूज़पेपर में छापने के लिए जितने भी जो फोटोग्राफर्स थे, पत्रकार थे, वो बिल्कुल तैयार थे। अब सेकंड क्वेश्चन है आपका, किसके दर्जी को परेशानी थी और क्यों? तो रानी एलिजाबेथ का दर्जी परेशान था कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान और नेपाल के दौरे पर रानी कब क्या पहनेंगी जो कि सबसे सुंदर लगे, क्योंकि रानी है उनको सबसे सुंदर लगना है, इसलिए जो दर्जी था वो बहुत ज़्यादा परेशान था कि जो रानी है वो आ, क्या पहनेंगी। थर्ड क्वेश्चन है आपका, हिंदुस्तान में सनसनी क्यों फैल रही थी? तो इसमें आंसर आएगा आपका कि महारानी एलिजाबेथ की भारत यात्रा को लेकर प्रतिदिन समाचार पत्रों में चटपटी खबरें प्रकाशित हो रही थी, इस कारण हिंदुस्तान में सनसनी फैल रही थी। तो अलग अलग तरह की खबरें छप रही थी, कभी उनके डॉग्स के बारे में, कभी उनके सर्वेंट्स के बारे में, कभी उन्होंने कैसे कपड़े बनवाए हैं इसके बारे में। तो इस वजह से हिंदुस्तान में जो थी सनसनी फैली हुई थी।
लास्ट में आपकी एक एक्टिविटी दी गई है, गतिविधि, उपयुक्त गद्यांशों में से ज वर्ण के शब्दों को ढूंढकर फिर उन शब्दों से एक एक वाक्य बनाइए। तो ज वर्ण से आपको शब्द ढूँढने हैं और उससे एक एक वाक्य बनाने हैं। जैसे कि फर्स्ट है महारानी एलिजाबेथ, तो इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ भारत भ्रमण के लिए आने वाली थी। गूंज से आप लिख सकते हैं हमें हाथियों की गूंज बहुत तेज सुनाई देती है। रोज से आप लिख सकते हैं हमें रोज अपने कार्य स्वयं करने चाहिए। दर्जी, दर्जी एक अच्छा कलाकार होता है। हज़ार से आपको एक वाक्य बनाना है कि सभी सामान का कुल मूल्य एक हज़ार हो गया। ठीक है, आप इसके अतिरिक्त कोई और भी वाक्य बना सकते हैं।